इनननने अर्टा खाकी तो सबी पेहनते हैं मगर उस खाकी के अंदर रियल हीरो छुपा हो तो सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है उत्तर प्रदेश के अलिगण में सब इंस्पेक्टर की जाबाजी ने एक बार फिर महकमे का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया है बल्कि उनके साहस को सोशल मीडिया पर जम कर सलामी दी जा रही है सब इंस्पेक्टर आशीश कुमार गंगा में डूबते शक्स को डूबते देखकर ना सिर्फ बिना संकोच खुद गंगा में छालांग नगा दी बल्कि जान की बाजे लगा कर गंग नहर में डूब रहे व्यक्ति की जान भी बचाई है दरोगा के इस काम की हर कोई तारीव कर रहा है अलिगर के स्पी कला निदी ने थानी ने सब इंस्पेक्टर आशीश को परशस्ति पत्र और 25,000 रुपे प्रोच साहन राशी स्विकरत किये जाने की घोशन की है दरसल आशीश कुमार अलिगर के दादो छेतर की पुलिस चौकी पर तैनात है जानकारी के मताबिक रविवार को एक व्यक्ति गंग नहर में डूबने लगा था वह नहर के बीचो बीच चला गया था और मदद की गोहार लगा रहा था मौके पर तमाम लोग मौजूद थे मगर खत्रे के निशान के अरीब करीब बहर ही गंग नहर के पानी में कूदने की हिम्मत कोई नहीं जुटा पा रहा इतने में किसी ने पुलिस को सूचना दे दी दरोगा अशिश कुमार सिपाहियों के साथ मौके पर पहुँचे और अपनी जान की परवा किये बिना नहर में छलांग लगा दी दरोगा अशिश कुमार ने नहर में डूब रहे व्यक्ति को सकुशल बचा लिया इसके बाद दरोगा को वहीं हैंड बंब के पानी से नहलाया गया उनकी वर्दी और शरीर पर लगी मिट्टी को साफ किया गया मौके पर मौझूद हर शक्स ना सिर्फ हक का बग कर रहे गया बलकि सब ने दरोगा के इस काम की जम कर तारीफ भी की इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रहा है SSP कला निदी नैथानी ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा अलिगर पुलिस के जामाज सम इस्पेक्टर आशीश बचपन में 13 की सीखी उसके बाद सालों तक 13 की नहीं की लेकिन डूपते हुए की जान बचाने के लिए खाकी किस कदर समर्पित है यह दुनिया को दिखा दिया उन्होंने आगे लिखा सम इस्पेक्टर आशीश को प्रशास्ति पत्र एवं 25,000 रुपे प्रोत्साहन राशी सुईकरत की जाती है दोस्तो इस जावाज सम इस्पेक्टर की दिलेरी पर आपकी क्या राए है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए और हाँ इससे पहले हमने एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी जिसमें ये बताया गया था कि गल्फेंट को इंप्रेस करने के लिए कैसे सिक्योरिटी गाड बन गया आर्मी का एक फरजी अधिकारी अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है उस वीडियो को भी जाकर देखिए और अपनी राए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ब्यूरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज